तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि जब हमारे YouTube channel पर 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाते हैं तो हमारे चैनल पर लाइव स्ट्रीम और community tab के ऑप्शन को एनेबल कर दिया जाता है YouTube की तरफ से। लेकिन दोस्त, कभी-कभी ऐसा होता है कि चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स तो कंप्लीट हुए ही रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे चैनल पर ना ही लाइव स्ट्रीम एनेबल किया जाता है, ना ही community tab के ऑप्शन को एनेबल किया जाता है। तो दोस्त, हमारे चैनल पर जब एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बावजूद अगर हमारे चैनल पर लाइव स्ट्रीम एनेबल नहीं हो रही है तो इस पर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, तो उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा। उस वीडियो को देखकर आप लोग अपने चैनल पर लाइव स्ट्रीम को एनेबल करवा सकते हो। लेकिन दोस्त, आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि आप लोगों के चैनल पर अगर वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं और आपके चैनल पर लाइव स्ट्रीम का ऑप्शन को एनेबल कर दिया गया है और आपके चैनल पर अभी तक community tab के ऑप्शन को एनेबल नहीं किया गया है, तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग अपने चैनल पर community tab के ऑप्शन को एनेबल करवाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोगों के चैनल पर वन के सब्सक्राइबर्स अभी तक कंप्लीट नहीं हुए हैं तो भी आप लोग इस वीडियो को एंड तक पूरा देखना, क्योंकि फ्यूचर में आप लोगों के चैनल पर वन के सब्सक्राइबर्स जो है कंप्लीट होंगे ही होंगे। तो अगर आप लोगों को इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो ये वीडियो देखे रहोगे तो आपको पता होगा कि मुझे क्या करना चाहिए अपने चैनल पर कि मेरे चैनल पर ये सभी चीज़ें एनेबल हो जाए। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूज़फुल रहने वाली है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक का पूरा देखते रहिएगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Raj Pasi यूट्यूब चैनल। और हाँ दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर से ऑन कर देना। तो चलिए दोस्त, वीडियो स्टार्ट। दोस्तों, वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि दोस्त, अभी तक आप लोगों ने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया तो भाई Instagram पे ज़रूर से फॉलो कर लेना, क्योंकि अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो मुझे Instagram पे जब भी मैसेज करेंगे तो मैं उसका रिप्लाई ज़रूर से देने की कोशिश करूंगा।
तो करते हैं।
Instagram का लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो फॉलो ज़रूर से कर लेना।
तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे आपके चैनल का लोगो आता है, इस पर एक बार क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में सबसे नीचे हेल्प एंड फीडबैक का एक ऑप्शन आएगा, इस पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने और भी कई सारे ऑप्शन आ जाते हैं, लेकिन जो सबसे ऊपर सेंड फीडबैक का ब्लू कलर का एक ऑप्शन आता है, इस पर एक बार क्लिक करेंगे। उसके बाद मैंने एक फीडबैक जो है तैयार किया हुआ था, मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। तो इस तरह से आप लोगों को एक फीडबैक लिखना होगा। लिखने के बाद आप लोगों को यूट्यूब टीम तक भेजना होगा। तो यही फीडबैक मैंने अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, आप लोग उसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। स्क्रीनशॉट लेने के बाद वही फीडबैक को आप अपने नोटपैड में नो मतलब सेम टू सेम लिख लीजिएगा। लिखने के बाद आप लोगों को कॉपी करना है, यहाँ पे पेस्ट कर देना है। लेकिन आप लोगों के इस फीडबैक में आपके चैनल का नाम और चैनल का लिंक ज़रूर होना चाहिए इस तरीके से। उसके बाद इस तरीके से फीडबैक लिखने के बाद आप लोगों को यहाँ पे ब्लू कलर का एक बटन आता है, इस पर एक बार क्लिक करेंगे तो ये फीडबैक यूट्यूब टीम तक पहुंच जाएगा। उसके बाद आप लोगों को 24 घंटे तक वेट करना है। अगर 24 घंटे के अंदर या 24 घंटे तक आपके चैनल पर community tab के ऑप्शन को एनेबल नहीं किया जाता है तो एक बार फिर से आपको यूट्यूब टीम तक यही फीडबैक सेंड कर देना है। उसके बाद आप लोगों को एक दो दिन तक वेट कर लेना है, आपके चैनल पर community tab का ऑप्शन ज़रूर से एनेबल कर दिया जाएगा।